नमस्कार, मैं हूँ AI एंकर सना. आज हम जानेंगे AI और तक्नीक की दुनिया की बड़ी खबरें. Open AI ने अपनी जेनरेटिव AI पर आधारित तक्नीकों, चैट GPT, डॉल E और दूसरे प्रोडक्ट्स की पॉलिसी में आगामी चुनावों के दौरान, लोक तांत्रिक प्रक्रिया को कमजोर करने से रोकने के लिए कई बदलाव किये हैं. ऐसा इसलिए क्योंकि अमेरिका, ब्रिटेन और भारत सहित दुनिया के प्रमुख लोक तंत्रों में इस साल चुनाव होने जा रहे हैं. नए बदलावों को लेकर OpenAI ने एक ब्लॉग पोस्ट लिखा. OpenAI ने लिखा. हम ये पक्का करना चाहते हैं कि हमारे AI सिस्टम सुरक्षित तरीके से बिल्ड, डिपलॉई और इस्तिमाल किये जाएं. किसी भी नई तकनीक की तरह ये टूल भी फायदे और चुनावों के साथ है. जब हम दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्रों में 2024 में चुनावों की तैयारी कर रहे हैं, हमारा दृष्टिकोन वोटिंग की जानकारी का आकलन करके, नई नीतियों को लागू करके और पारदर्शिता बढ़ा कर अपने प्लैटफॉर्म सेफटी वर्क को जारी रखना है हम डीप फेक के गलत इस्तिमाल को रोकने पर भी काम करेंगे Artificial Intelligence की तकनीक लगातार विकसित हो रही है और इसके नए नए इस्तिमाल हमारे सामने आ रहे हैं किसी की आवाज को क्लोन करने से लेकर डीप अफेक्ट वीडियो तक AI की मदद आसानी से तयार किये जा रहे हैं अब जल्द ही AI की मदद से किसी की लिखावट की हूबहू नकल की जा सकेगी दुबई की एक युनिवर्सिटी ने ऐसी टेक्नोलोजी विकसित की है जो बड़ी आसानी से किसी व्यक्ति की लिखावट की नकल करने में सक्षम होगी दुबई की मोहमद बिन जायद युनिवर्सिटी आफ आर्टिफिशल इंटेलिजन्स के रिसर्चर्स ने कहा है कि उन्होंने किसी व्यक्ति की लिखावट की नकल करने वाली टेक्नोलोजी तैयार की है इसमें किसी व्यक्ति की लिखावट के कुछ पैराग्राफ से मॉडल को ट्रेन किया जाता है इसे ट्रांसफॉर्मर मॉडल का इस्तेमाल कर बनाया गया है चैट जीपीटी के डेवलपर ओपन एई ने पिछले हफ़ते अपने जीपीटी स्टोर को अन्वेल किया इस ओनलाइन स्टोर पर लोग भी अपने चैट जीपीटी के कस्टमाइज वर्शन को शेयर कर सकेंगे ओपन एई का ओनलाइन स्टोर पिछले साल ही लाँच होने वाला था लेकिन CEO स्तर पर हुई हलचल के कारण इसे टाल दिया गया था ओपन एई का ओनलाइन स्टोर सिर्फ उन्हीं यूजर्स के लिए है जिन्होंने चैट जीपीटी का पेड सब्सक्रिप्षन लिया है चैट जीपीटी के पेड वर्शन में कई सारे एडवांस फीचर मिलते हैं जो कि फ्री वर्शन में नहीं मिलते चैट GPT के पेड वर्शन से आप गणित के सवाल भी हल कर सकते हैं इसके अलावा यह वर्शन कलर्फुल कॉल्टेल रेसिपी भी बता सकता है हालांकि क्वार्ट्स की हालिया स्टडी से पता चला है कि इस स्टोर पर रोमैंटिक AI चैट बॉट की भरमार हो गई है इस पर गर्ल्फ्रेंड लिखकर सर्च करने पर कोरियन गर्ल्फ्रेंड, वर्चुल स्वीट हार्ट, यूर गर्ल्फ्रेंड स्कारलिट, यूर AI गर्ल्फ्रेंड जैसे नाम सामने आ जाते हैं गौशाला में कौन सी गाय पहले बच्चा देगी? ये जानना कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है ऐसे में गाय पालने वाले लोगों को गाय की डिलिवरी के एक महीने से पहले बार-बार चेकप कराना पड़ता है डिलिवरी की टेंशन हमेशा बनी रहती है इस चिंता से मुक्त करने के लिए एक नया AI सिस्टम आ चुका है इसकी मदद से आप पता लगा सकेंगे कि आपकी कौन सी गाय पहले बच्चा देगी दरसल निकॉन ने एक AI लैस सेटप पेश किया है जो गाय की डिलिवरी के समय पशु पालने वाले को इन्फॉर्म कर सकता है ये उस समय मददगार साबित होगा जब गाय के डिलिवरी के दिन नजदीक आ जाते है ये इस दौरान बार-बार चेक अप कराने की जरूरत को कम कर सकती है खेतों पर लगाए गए कैमरों के जरिये से गायों की एक्टिविटी की जाँच करके जब गाय बच्चा देने के करीब पहुँचती है तो सेटप तुरंत किसानों को सूचित करता है